कुंड़ी का फर्स्ट हाउस इसको लगन कहते हैं लगन भाव कहते हैं और फर्स्ट हाउस का जो स्वामी होता है वो लगनेश कहलाता है तो फर्स्ट हाउस की बहुत इंपोर्टन्स होती है पूरी कुंड़ी की कंट्रोलिंग पावर जो होती है वो लगन और लगनेश पर डि नहीं करेंगे लगनेश को मजबूत नहीं करेंगे फॉर एक्जेम्पल अगर मेश लगन की कुर्णी है मंगल सेकिंड हाउस में है लिकि लगन में चंद्रकेतु योग बन गया तो होल लाइफ वेक्ति क्या करेगा चंद्रकेतु की ग्रहन दोश जो ऑवर्थिंकिंग करवात कॉमिनेशन को उस अकॉर्डिंग पॉजिटिव बनाने की कोशिश नहीं करेगा तो वो अनेसेसरी की डिटेश्मेंट हर वक्त कुछ नहीं को सोचते रहना इन सब चीजों में इन्वाल्व रहेगा इसकी लगनेश की सिति बहुत इंपॉर्टेंट शुह होती है कुंडली म और क्योंकि लगनेश वो बताता है आपकी परस्नेलिटी किस तरह की है उसमें जो प्लेस्ट राशी है उसके स्वामी ग्रव की सिति या उसके अट्रिब्यूट्स जो होते हैं वो भी वेक्ति के पेस्नेलिटी में देखे जाते हैं फिसिकली वो कैसा होगा दिखने में कैसा होगा कि तरह कि उसकी हौबी उसकी पर्सनेलिटी की क्वality हैं उसका क्या हो lihat physically वह क्या हो सकती है तो पूरा ओवरॉल अपेर just को जो है वह लग्न भाव लगनेश की सीथी विक्तिक्य मताती है उसकी चारित्रिक की क्या विभाड है यही ला stitching कira लगनेश इसकी सिति बताती है इसलिए कुंडली में अगर अस्तवस्था में हैं लगनभाव में अगर कोई ग्रहा नीच हो गया है कोई मारेक ग्रहा की बैट गया है तो वह लगन की सितिको खराब करेगा और जो वेक्ति को अच्छे रिजल्ट उसकी लाइफ में मिलने चाहिए जो प्रोफेशनल और परसनल ग्रोथ मिलने चाहिए वो नहीं मिल पाएगी इसलिए दूसरा इसमें जो लॉजिक आता है कि लगनेश जो है वो जैसे भाव में बैठेगा उस भाव के अट्रिब है लगन को प्रभावित करेगा यानि लगन में आकर व्यक्ति की पसनेलेटी पार्ट में उस ग्रह के कारकत्व देखे जाएंगे कोई ग्रह नहीं है तो लगन भाव में सित्र राशी और उसके स्वामी ग्रह की दशा दिशा जो भी जस भी भाव में बैठा हुआ है वो किन नहीं है नीच तो नहीं है यह सब कंडिशन होती है ना वो पूरा एक डेटा कलेक्ट करके देती हैं किसी भी व्यक्ति के पसनेलिटी पार्ट को जानने के साथ उसकी लाइफ में वो आखिर करेगा क्या वो सब बताने की लिए तो कुंडली में लगनेश की स्थिति को जो है तो सबसे पहले चेक करेगे आपकी लगनेश की क्या सेती है और उससे जुड़े हुए रत्न वगैरा जो है मंद्र बाट पूजा कलर सेरपी के त्रू आप उसको मजबूत करिए उंडली में जो जो भी चीज़ें आपको परसनल प्रोफिशनल गोच चाहिए आपकी इस उपाई से करने से ही आपको मिल जाएगी तो लगन और लगनेश लगनेश वापकी हेल्थ आपकी फिजिकल एंड मेंटल हेल्थ को भी कंट्रोल करता है उससे मजबूत करना उससे जुड़े हुपाई करना आपकी कुन्नी को बहुत हद तक इंप्रूव करेगा उससे ज करेंगे